तो दोस्तों, आपने काफ़ी बार इस टाइप की spy camera videos YouTube पर देखी होंगी। कभी-कभी होटल्स में Spy camera का यूज़ किया जाता है स्टिंग ऑपरेशंस के लिए और कभी-कभी ऑफिसेज में इसका यूज़ किया जाता है। ओवरऑल इस camera को यूज़ करने की जो वजह होती है वो एक स्टिंग ऑपरेशन होता है किसी चीज़ का पर्दाफाश करने के लिए। इन स्टिंग्स ऑपरेशन में जो camera यूज़ किया जाता है वो रूम के अंदर आपको कहीं भी नजर नहीं आ पाता है, जिसकी वजह से इसे स्टिंग ऑपरेशन camera बोला जाता है। तो अगर आप भी इस तरीके का कोई भी स्टिंग ऑपरेशन करना चाहते हैं तो सिंपली आज की इस वीडियो में मैं इस तरीके का camera आपको बनाकर दिखाने वाला हूं पूरी तरीके से, जिसे बनाना बेहद ही आसान होने वाला है। इससे पहले मैंने एक और बार इस camera को बनाकर दिखा रखा है, लेकिन वो काफी ज्यादा डिफिकल्ट था। तो इस बार मैंने काफी आसान तरीके से इसे बनाना सिखाया, जिसको आप बनाना सीख सकते हैं इस वीडियो को कंप्लीट देखकर। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज का जो Spy camera बनाने का तरीका है वो सबसे ज्यादा आसान है, कोई भी इसे बना सकता है। बस उसको इतना आना चाहिए, थोड़ा बहुत मोबाइल खोलने का तरीका आना चाहिए और अच्छे से शोल्डरिंग करना आना चाहिए। बस इतना ही आपको आना चाहिए, आप इजीली इसको बना पाएंगे। तो मैं जो इस Spy camera को बनाने में एक फ़ोन का यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर आप किसी भी टाइप का फ़ोन ले सकते हैं चाइनीज़, बट मैं इस टाइप का चाइनीज़ मोबाइल ही क्यों यूज़ कर रहा हूँ। सपोज that ये एक एक्सपेरिमेंट है और इसमें आपका फ़ोन तुमसे ख़राब हो जाता है, तो इसमें दोस्तों आपका 400 से 500 तक का ही नुकसान होगा। वो भी दोस्तों एक पुराना फ़ोन आप यूज़ कर सकते हैं, तो ज़्यादा आपको नुकसान नहीं होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप सस्ते से सस्ते फ़ोन का पहले यूज़ करें। अगर आपको ये बनाना आ जाए तो आप एक अच्छे एंड्रॉयड फ़ोन का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरे पास काफ़ी सारे फ़ोन्स हैं, लेकिन सारे के सारे ज़्यादातर चाइनीज़ ही यहाँ पर आपको फ़ोन्स दिख रहे होंगे। सो गाइज, मैं इस एक्सपेरिमेंट में इसलिए ही चाइनीज़ फ़ोन का यूज़ करने वाला हूँ। आप चाहें तो दोस्तों किसी एंड्रॉयड फ़ोन के camera का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको जो क्वालिटी मिलेगी वो फुल एच डी प्लस मिलेगी और उसका जो camera सेंसर होगा वो भी काफ़ी बड़ा होगा। बट मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा था, इसलिए मैंने इस बार कुछ अपग्रेड किया। इसमें आपको काफी सिंपल तरीके से दोस्तों एक Spy camera बनाकर मैंने दिखाने की कोशिश की है, जिसे बनाने में आपका कम से कम खर्चा आए और आपसे नुकसान भी ज्यादा ना हो और आपका एक अच्छा sting operation camera spy camera आप बनाकर उसे यूज में ले सकें। तो I hope आप मेरी बात को समझ गए होंगे। तो सबसे पहले आप जो भी फोन Spy camera को बनाने में यूज करने वाले हैं उसको आपको खोलना आना चाहिए प्रॉपर तरीके से, कोई भी यहाँ पर पत्ता वगैरह ब्रेक नहीं होना चाहिए कैमरे का। तो जैसे कि आप लोग देख ही सकते हैं, ये हमारे इस फोन का camera जो कि पूरी तरीके से कवर है, लेकिन ज्यादातर फोनों में दोस्तों अनकवर ही camera आपको मिलेगा और ये सभी पिन्स हमारे इस camera के साथ अटैच हैं, तो इसे हम कैमरे का पत्ता बोलते हैं। तो इसके ऊपर जो एक पिन्नी टाइप की सी लगी हुई है उसे हमें बहुत ही आराम से दोस्तों हटा लेना है, इससे हमारे पत्ते वगैरह ब्रेक नहीं होना चाहिए। और अगर आप इतने सारे वायर्स को देख के थोड़ा बहुत टेंशन में आ रहे हैं तो बिल्कुल ही टेंशन फ्री हो जाइए, क्योंकि दोस्तों आप जो camera यूज करेंगे उसके अंदर हो सकता है बहुत ही कम प्रिंट्स देखने को मिले, camera के जो वायर्स हैं बहुत ही कम होंगे। तो दोस्तों इस कैमरे के पत्ते को शोल्डरिंग आयरन की हेल्प से बहुत ही आराम से हमें इस पत्ते को फोन से अलग कर लेना है। इसे अलग करने में आपको बिल्कुल भी जबरदस्ती नहीं करनी है, बहुत ही आसानी से हो जाता है। आपको बस अपने शोल्डरिंग आयरन को बहुत अच्छे तरीके से हीट कर लेना है, उसके बाद धीरे धीरे करके अपने आप पत्ता हटता जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने फोन से अपने कैमरे के पत्ते को अलग कर लिया है और यहाँ पर हमारे प्रिंट सारे के सारे सेफ हैं। दोस्तों अगर एक भी प्रिंट यहाँ पर आपसे ब्रेक हो जाता है तो हो सकता है आपका camera वर्क ना करे, तो इसलिए आप इस काम को किसी एक्सपर्ट से करा सकते हैं। वो 10 से 20 रुपए लेगा और आपका काम कर देगा। नेक्स्ट दोस्तों आपके पास इस टाइप का एक डीसी मोटर तो होगा ही, उसके अंदर से दोस्तों इस तरीके का एक वायर निकलता है जिसे हम कॉपर वायर बोलते हैं। ये दोस्तों मार्केट में भी आपको इजिली मिल जाता है, 10 रुपए का इस टाइप का बंडल मिल जाता है पूरा का पूरा। तो ये आपको ले आना और दोस्तों इस टाइप की आपको हीट स्ट्रिप भी लेकर आनी है क्योंकि काफी सारे वायर्स हो जाएंगे, उनको कवर करने में इसका यूज किया जाएगा। यहाँ पर जो हमने बहुत महीन वायर लिया था उसके हमें जंपर उठाकर दोस्तों अपने फोन से अपने camera पर रख देने हैं। जिस तरीके से हमारा पत्ता और फोन कनेक्ट था आपस में, उनके बीच में हमें एक ब्रिज बना देना है इन वायर्स का। अगर आपको जंपर मारना नहीं आता है, जंपर का मीनिंग समझ में नहीं आता, तो आप किसी मोबाइल शॉप पर जाकर ये जंपर वाला काम उनसे करवा सकते हैं कुछ पैसे देकर। तो अभी दोस्तों हमारा जो स्ट्रिंग ऑपरेशन Spy Camera वो बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ पर हमारे जितने भी वायर्स थे वो मैंने इस हीट स्ट्रिप के अंदर पिरो दिए हैं, जिसकी वजह से वो बिल्कुल ही हाइड हो चुके हैं। और इस प्रोसेस को मैंने इसलिए हाइड कर दिया क्योंकि ये दिखाना काफी डिफिकल्ट हो रहा था और दोस्तों इससे वीडियो भी काफी ज्यादा लंबी हो जाती। Spy camera का यूज करना बेहद ही सिंपल है। इसको आप अपनी पॉकेट में रख के आप अपने शर्ट पर कहीं पर भी इसे लगा सकते हैं और अपने स्ट्रिंग ऑपरेशन को अंजाम दे सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपको इसको यूज करने के लिए सिंपली अपने camera ऑप्शन में जाना और उसे ऑन कर लेना और रिकॉर्डिंग को भी ऑन कर लेना है। बस शर्त यह है दोस्तों आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर एक एसडी कार्ड का यूज करना होगा क्योंकि दोस्तों इन फोन्स के अंदर कोई भी स्टोरेज का ऑप्शन नहीं होता है। तो अब आइए चलिए स्ट्रिंग ऑपरेशन camera की हम टेस्टिंग करके देख लेते हैं।
सो मान लीजिए दोस्तों ये है आपका पर्सनल रूम जहाँ से चीजें अचानक से चोरी हो जाती हैं या फिर कुछ भी ऐसा पैरानॉर्मल हो जाता है, या फिर दोस्तों आपके रूम के अंदर कोई भी आकर कुछ भी उठा के ले जाता है। तो आपको सिंपली कोई स्टिंग ऑपरेशन करना है तो इस टाइप से हमारा जो camera है वो आपको कहाँ पर माउंट करना होगा। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मैं तो कहीं भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको थोड़ी सी टिप्स दे देता हूँ। सो गाइस जैसे कि यहाँ पर काफ़ी सारा सामान रखा हुआ है तो यहाँ पर भी मैं माउंट कर सकता हूँ। सो ये इस चीज़ को यहाँ पर फेस करेगा, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों इस camera को आप इस तरीके से अपने फैन पर भी माउंट कर सकते हैं। सो ये इस चीज़ को यहाँ पर फेस करेगा। ये देखिए गाइज आपको मेरे रूम के अंदर कहीं भी वो Spy camera नजर नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये यहाँ पर लगा हुआ है। इसी तरीके से अगर आपके रूम के अंदर कुछ फ्लावर्स लगे हुए हैं तो इस तरीके से आप अपने स्पाई कैम को इस तरीके से यहाँ पर रख सकते हैं और अपने फोन को भी छुपा सकते हैं जो फोन इसके साथ camera के साथ अटैच है। तो ये देखिए दोस्तों किसी को भी कुछ पता नहीं चलेगा। इसकी जो कैप्चरिंग लेंथ है दोस्तों ये पूरा कमरा यहाँ पर कवर करने वाला है। इस तरीके से ये भी कवर करेगा और सामने से आती हुई चीज को भी कवर कर लेगा। पूरे ही रूम को ये camera कवर करने वाला है, किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा कहाँ से ये चीज कैप्चर हुई है। नेक्स्ट दोस्तों अगर आपके रूम में कुछ भी है अगड़म झगड़म जैसे कि ये फ्लावर्स लगे हुए हैं या फिर इतनी सारी चीजें यहाँ पर लगी हुई हैं जिसकी वजह से camera नजर में नहीं आने का, अगर आपके रूम में ये सब चीजें नहीं है तो आप कहाँ पर इंस्टॉल करोगे? दोस्तों सिंपली आपके पास इस टाइप का एक बॉक्स तो होगा ही।
उस बॉक्स के अंदर आपको एक छोटा सा होल कर लेना है, मतलब कि इतना कि हमारा जो कैमरे का ये लेंस है वो चमक सके। और इस तरीके से आपको इसे इस तरीके से अंदर की साइड लगा देना है, जिसकी वजह से दोस्तों क्या होगा, ये नजर नहीं आएगा, अंदर ही फोन रख जाएगा और अंदर से ये सारा कैप्चर कर लेगा आपका जो भी स्टिंग ऑपरेशन रहेगा। तो दोस्तों फाइनली मैंने अपने स्ट्रिंग camera को अपने रूम के अंदर इंस्टॉल कर दिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर आपको कहीं पर भी नजर आए तो आप मुझे जरूर से बताइएगा, आपको कहीं भी नजर नहीं आने का, क्योंकि दोस्तों मैंने उसे ऐसी जगह पर लगाया है कि किसी की नजरों में नहीं आए। सो गाइज ये फ्लावर के पीछे लगा हुआ है, जिससे कि ये किसी को भी नजर नहीं आएगा। आप चाहें तो इसे दोस्तों पिंक भी पेंट कर सकते हैं, फिर तो ये और भी नजर नहीं आने का। सो गाइज इसका जो हमारा मोबाइल लगा हुआ है वो आप देख सकते हैं, मैंने इसे भी छुपा दिया है। इसमें आप सिम मत डालिएगा ताकि रिंग वगैरह ना बजे और आपका कभी भांडा फूट जाए। और दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, इसका बिल्कुल भी मिसयूज मत करिएगा। दोस्तों मैंने आपको सिर्फ एक इंफॉर्मेशन दी है जिसका आप अच्छा भी यूज कर सकते हैं अपने सेफ्टी के लिए। सो गाइज यहाँ पर मैंने इसे इंस्टॉल कर दिया। अब दोस्तों इसकी टेस्टिंग वगैरह हम करके देख लेते हैं किस तरीके से काम करता है। मैं चले जाता हूँ आउटडोर और अपने रूम के अंदर बिना ताला लगाए चले जाता हूँ। देखते हैं दोस्तों मेरे पीछे इस रूम के अंदर क्या होता है।
वाह बेटे मौज कर दी, तुम तो बहुत ही हैवी ड्राइवर निकले। तो दोस्तों आप क्लियरली देख सकते हैं हमारे स्टूडियो के अंदर जो भी पैरानॉर्मल हो रहा था, जो भी चोर वगैरह था, आज मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया है। दोस्तों ये मेरा छोटा भाई है जो यहाँ पर शरारतें करने आ जाता है कभी भी, जिसका अब तक मुझे कोई पता नहीं था। तो हमारा स्टिंग ऑपरेशन बिल्कुल ही सफल हो चुका है और मैंने अपने स्टूडियो के अंदर चोर को भी रंगे हाथों पकड़ लिया है। अब इसके चपाट बजने वाले हैं कान पर।
दोस्तों आपने काफी अच्छी तरीके से देख ही लिया होगा किस तरीके से हमारे स्टूडियो के अंदर एक बच्चा आया। बच्चा क्या, वो मेरा छोटा भाई है। तो वो आया और उसने यहाँ पर कुछ चीजें अपने काम के लिए और लेके भाग गया। तो अब तक मैं सोच रहा था कोई भूत हमारे स्टूडियो के अंदर कब्जा करे हुए है, लेकिन दोस्तों अभी हमारे सामने क्लियर हो चुका है। तो दोस्तों आपके घर में भी इस तरह की शरारतें होती रहती होंगी, तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हो और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। और दोस्तों मैं चाहता हूं आप इस camera का गलत मिसयूज ना करें। दोस्तों आप अपनी सेफ्टी के लिए इसका यूज कर सकते हैं, मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। तो चलिए इतना ही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा ऐसी वीडियोस देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।